जय श्री कृष्णा। स्वागत है आपका सारथी TRISHLA के साथ। कैसे हैं आप लोग, कैसे हैं घर में सब, जरूर बताइएगा। आज एक बहुत ज़रूरी चीज़ आपके सामने लेकर आई हूँ। वैसे तो कोशिश यही रहती है कि हर बार आपके पास कुछ अच्छा, कुछ नया और कुछ अद्भुत लेकर आऊँ, पर आज जो चीज़ लेकर आई हूँ वो बहुत अद्भुत है। आठ मिनट के अंदर मनोकामना सिद्ध होगी। अगर किसी ने आपको ब्लॉक किया है तो वो आपको खोल देगा, अगर कोई आपसे नाराज है तो वो मान जाएगा। मात्र आठ मिनट के अंदर होगा ये चमत्कार। कैसे, क्या करना है वो बाद में बताऊंगी, पहले ये बताऊंगी कि मैं कौन हूँ। मैं आपके एस्ट्रोलॉजर हूँ, वास्तुशास्त्री हूँ, चेहरा भी पढ़ती हूँ, आवाज़ भी पढ़ती हूँ और हाथों की लकीरें भी पढ़ लेती हूँ। चूँकि एक सारथी हूँ आपकी, इसीलिए जीवन का सार समझाने चली आती हूँ। जब बात होती है मनोकामनाओं की, जब बात होती है हमारे मन की इच्छा पूर्ति की, मन का क्या है? मन तो कुछ भी इच्छा कर सकता है। बैठे बैठे मेरा मन कर गया मुझे तो अभी अमेरिका घूमना है, ये मन में उठने वाली हमारी वो इच्छा है जो कभी भी कैसे भी किसी भी रूप में आ सकती है। इसकी ना कोई सीमा होती है, ना आकार, ना लंबाई, ना चौड़ाई, ना छोटाई। ये तो एक ऐसी चीज है जो बस हमारा मन हमारे मस्तिष्क तक पहुंचाता है और हमें लगता है काश ये हो जाए, कोई जिन प्रकट हो जाए और हमारी ये इच्छा तुरंत पूरी हो जाए। ये जो इच्छा होती है जो हमें हमारे स्तर से बाहर रहकर सोचने पर मजबूर कर देती है, ये कार्य हमारी कुंडली में बैठा हुआ चंद्रमा करता है। हम कुछ भी सोच सकते हैं, कितना भी दूर जा सकते हैं, कितनी भी बड़ी इच्छा कर सकते हैं, जिसे पाने या जिसे पूर्ण करने के लिए हमें मंगल यानी कि कर्म और साथ में गुरु यानी कि धर्म, दोनों का ही साथ चाहिए होगा। परंतु छोटी-छोटी इच्छाएं, बहुत छोटी-छोटी इच्छाएं, उनकी पूर्ति के लिए हम किस ग्रह की बात करते हैं? हम बात करते हैं सूर्य की। कुंडली में अगर सूर्य आपका प्रॉपर जगह पर बैठा होगा, प्रॉपर स्थान पर होगा, उसका नक्षत्र अच्छा होगा, उसकी डिग्री ठीक होगी, तो आपकी इच्छाएं देर सवेर पूर्ण जरूर होंगी। आप जो भी मनोकामना ईश्वर के साथ करेंगे, आपकी ईश्वर वो मनोकामना सिद्ध जरूर करेंगे। अब कई लोग मुझसे ऐसा कहते हैं, हमने ये चीज़ मैनिफेस्ट की, हमें तो कुछ हुआ नहीं, हमने ये चीज़ मांगी, हमें तो मिली नहीं। क्यों नहीं मिली? क्योंकि कहीं ना कहीं आपने सूर्य के हिसाब से कार्य नहीं किया। सूर्य ज़रूरी नहीं आपकी कुंडली में अच्छे ही हों, बुरे भी हो सकते हैं।
आपके लिए केवल वो पॉजिटिव ही नहीं, नेगेटिव भी हो सकते हैं। आपकी कुंडली में सूर्य का आपको बल नहीं, कमजोरी भी मिल सकती है। तब ऐसी स्थिति में क्या हमारी मनोकामनाएं पूर्ण नहीं होंगी? अगर हमारा जन्म रात का हुआ तो क्या हमारी मनोकामनाएं पूर्ण नहीं होंगी? क्योंकि हमारा तो सूर्य ढल गया, हमारे सूर्य के अंदर तो बल ही नहीं है, हम तो रात को पैदा हुए हैं, तो सूर्य तो हमारा हमारे वश में ही नहीं है। अब क्या करेंगे? नहीं, ऐसा नहीं होता। अगर आपकी कुंडली के अंदर सूर्य अच्छे नहीं है तो सूर्य को अच्छे करने के लिए कर्म हम सूर्य जैसे कर सकते हैं। जैसे कि अगर आप अपनी हर चीज के अंदर पंचुअल हैं, आप हर काम समय सीमा पर करते हैं, आप हमेशा अपनी बात पर अडिग रहते हैं, आप लुढ़कने लोटे की तरह लुढ़कते नहीं हैं, आप जो कहते हैं उस कमिटमेंट को पूरा करते हैं, आप उस कमिटमेंट को सिर्फ कहकर टाल नहीं देते हैं। अच्छा मैं कल आता हूँ, वो पता चला वो कल कभी आया ही नहीं। सूर्य आपके कर्मों से आपने खुद खत्म कर लिया। अगर आपने किसी का साथ दिया है तो फिर आप उससे मतलब मत रखिए, सूर्य खराब होंगे। अगर आपने किसी व्यक्ति के साथ में संबंध बनाए हैं तो आप उस व्यक्ति के लिए हमेशा पिता तुल्य रहिए, यानी कि उसका पॉजिटिव सोचने वाले, यानी कि हमेशा उसका भला करने वाले। अगर आप किसी का साथ दे रहे हैं और वहां से आप अपना मतलब साध रहे हैं, आपकी कुंडली में उच्च का सूर्य बैठा हो, इलेवेंथ हाउस में बैठा हो, बहुत अच्छे नक्षत्र में बैठा हो, तब भी खराब हो जाएगा, बर्बाद हो जाएगा। अगर आप अपने पिता को उल्टे जवाब देते हैं, अगर आप कहीं ना कहीं चार लोगों में बैठकर अपने पिता का तिरस्कार करते हैं, उनकी बातों को लेकर आप हास करते हैं, यानी कि मजाक उड़ाते हैं, तो आपका अच्छा भला सूर्य भी खराब हो जाएगा। ये छोटी-छोटी गलतियां हैं जो हम करते हैं और उसके बाद हम, यानी कि हम जैसे एस्ट्रोलॉजर्स जो आपको मनोकामना सिद्धि के लिए उपाय बताते हैं, जो आपको बोलते हैं कि आठ मिनट में ये काम होगा, तीन मिनट में ये काम होगा, दस मिनट में ये काम होगा, आप वहाँ जाते हैं, उनकी सारी बताई हुई चीज़ों को करते हैं, फिर कमेंट करते हैं कि हमारा कार्य नहीं हुआ। कैसे होगा साहब? आपने अपनी कुंडली के अंदर इच्छा पूर्ति के भाव को, मनोकामना सिद्धि के भाव को खुद ही आपने खराब कर लिया, तो आपकी मनोकामना ईश्वर तक पहुंचेगी कैसे? आपने वो सीढ़ी तो खुद ही काट दी।
अगर आप चाहते हैं कि आपकी मनोकामनाएं पूर्ण होती रहें और जो भी सारथी परिवार में आपको उपाय बताए जाते हैं वो आपके लिए लगे, तो आप सबसे पहले अपने कर्मों को ठीक करना चालू कर दीजिए। आपको आठ मिनट नहीं आठ सेकंड में चमत्कार दिख जाएगा। तो चलिए जी, आज आपको कुछ ऐसी ही चीज बता देती हूँ। तो चलिए साहब, क्या करना है आपको? आपको बहुत छोटा सा सरल सा उपाय कर लेना है। आपको एक जल का पात्र लेना है, यानी कि लोटा ले सकते हैं, कटोरी ले सकते हैं, ग्लास ले सकते हैं। उसके अंदर थोड़ा सा आप जल डाल देंगे और उसके अंदर आप कुछ बूंद शहद की डाल देंगे। इस शहद की बूंदों के साथ साथ आप इसके ऊपर थोड़ा सा कपूर डाल देंगे और उसके बाद आप अपनी मनोकामना, जो भी आपकी मनोकामना है, जो भी आपके मन में इच्छा है कि या मैं ये करना चाहता हूँ, या मेरे साथ ये हो जाए, मेरी नौकरी अच्छी लग जाए, मेरा प्रमोशन हो जाए, किसी ने आपको ब्लॉक कर दिया है, वो व्यक्ति मेरा ब्लॉक खोल दे, वो मुझसे बात करने लगे, वो आज ही मेरे पास लौट कर आ जाए, जो भी आपकी मनोकामनाएं हैं, चाहे वो आपकी इमोशनल है, चाहे वो आपकी प्रैक्टिकल है, चाहे वो आपकी प्रोफेशनल है, जो भी आपकी मनोकामनाएं हैं वो आप एक पेपर पर लिख देंगे। लिखेंगे किससे? ब्लू कलर के पेन से, सफ़ेद रंग के पेपर पे लिख देंगे। अब आप उसके बाद क्या करेंगे, आप ये जो जल आपने तैयार किया है, इस जल को आप आठ बार, यानी कि आठ बूंद ये जल आप अपनी मनोकामना वाले पेज पर छिड़क देंगे। क्या बोलते हुए? त्रिम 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 बोलते हुए आप थोड़ा सा जल लेंगे, या तो किसी पुष्प से ले लीजिएगा, आप आम के पत्ते से, पान के पत्ते से भी ले सकते हैं, और अगर आपके पास कुछ अवेलेबल ना हो तो आप चम्मच से भी ये कार्य कर सकते हैं। आप थोड़ा सा जल लीजिएगा और उस पर छिड़काव कर दीजिएगा, फिर लीजिएगा, फिर त्रिम बोलिएगा और फिर छिड़काव कर दीजिएगा। जब आप आठ बार ये क्रिया कर देंगे, उसके बाद आप इस पेपर को फोल्ड कर देंगे। फोल्ड करने के बाद आप इस पेपर को ले जाकर तुलसी जी के पौधे के नीचे रख देंगे। ये कार्य आप रविवार को छोड़कर किसी भी दिन से चालू कर सकते हैं और कभी भी कर सकते हैं। करके देखिए छोटा सा अचूक उपाय, जीवन के अंदर आपके आठ मिनट के अंदर चमत्कार हो जाएगा। हो जाएगा तो आप हमें ज़रूर बताएंगे और हम फिर आएंगे कुछ नया, कुछ अलग, कुछ अद्भुत लेके। तब तक के लिए मुस्कुराते रहिएगा, रिश्तों में मजबूती बना के रखिएगा, अपने साथी के साथ यूं ही जुड़े रहिएगा, प्यार देते रहिएगा, प्यार लेते रहिएगा, ख्याल रखिएगा अपना और उनका जिनसे आप प्यार करते हैं। मैं जल्द आपसे मिलने आऊंगी, तब तक के लिए राधे कृष्णा।
सारथी माँ TRISHLA ज्योतिष के क्षेत्र में विश्वविख्यात नाम है।
ज्योतिष शास्त्र में पीएचडी माँ TRISHLA पिछले 22 वर्षों से ज्योतिष की सभी परंपरागत विधाओं के साथ साथ अनेक दुर्लभ गुण विधाओं जैसे परछाई एवं नब्ज के अध्ययन से अपनी सटीक भविष्यवाणी और पूर्वानुमान के लिए विख्यात हैं। अपने उपायों द्वारा लाखों लोगों का जीवन संवार चुकी माँ TRISHLA लगातार 2016 से ज्योतिष विभूषण अवार्ड प्राप्त कर रही हैं। साल 2018 में उन्हें उत्तराखंड के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने ज्योतिष विभूषण अवार्ड से सम्मानित किया था और साल 2016 में उन्हें राजस्थान में बेस्ट एस्ट्रोलॉजर के अवार्ड से नवाजा जा चुका है।